राजद के लोग तेजस्वी यादव सिर्फ़ क्रेडिट लेने की होड़ में हैं, इसलिए धरना का नौटंकी कर रहे हैं। भाई साहब, मैं आपको याद दिला दूँ, कास्ट सेंसस का फैसला जून 2022 की कैबिनेट में हुआ था, जिसमें Bihar में एनडीए की सरकार थी। अब तो कहीं थे ही नहीं। एनडीए की सरकार का जो फैसला है, उसका क्रेडिट लेने के लिए इतना तमाशा क्यों? क्यों इस तरह से प्रदर्शन, क्यों तमाशा इस तरह से? सिर्फ़ क्रेडिट लेने की ओर करना उड़ना तो कुछ है नहीं, सिर्फ़ क्रेडिट लेने की होड़ में, और इसी में आपको मुख्यमंत्री जी ने छोड़ा है।
नमस्कार, अब देख रहे देश न्यूज में आपके साथ मानसी मिश्रा। Bihar के अड़तीस जिला मुख्यालय पे राजद धरना देगी। Bihar के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव धरना प्रदर्शन करने का मन बना लिए हैं। इस धरना के जरिए देश के जातीय जनगणना Bihar में आरक्षण के बढ़ते दायरे को नौवीं अनुसूचित में शामिल करने की मांग करेंगे। वहीं इस कार्यक्रम के जरिए Bihar सरकार को घेरने की कोशिश भी की जा रही है। पिछड़े अति पिछड़े दलित वोट बैंक को भी टारगेट किया जा सकता है। वहीं यह धरना पहले से किया जा रहा है। तेजस्वी का मानना है कि आरक्षण और जातीय जनगणना ऐसे मामले हैं जिससे भाजपा के वोट बैंक को टारगेट किया जा सकता है। अब इस पूरे मामले पर BJP के प्रवक्ता नीरज कुमार ने पलटवार किया है। नीरज कुमार ने पलटवार करते हुए कहा कि राजद के लोग सिर्फ क्रेडिट लेने के होड़ में रहते हैं। उन्होंने कहा कि इस तरीके का धरना प्रदर्शन करके सिर्फ ड्रामा और नौटंकी कर रहे हैं। वहीं BJP के प्रवक्ता नीरज कुमार ने राजद पर निशाना साधते हुए ये भी कहा कि भाई साहब, मैं आपको याद दिला दूं, कांस फैसला जून 2022 में कैबिनेट में हुआ था, जिसमें एनडीए की सरकार थी। यह फैसला भी एनडीए की सरकार की है। आप क्रेडिट लेने का काम न करें, इस तरीके से धरना प्रदर्शन न करें। सुनिए क्या कुछ कह रहे BJP प्रवक्ता नीरज कुमार।
राजद के लोग तेजस्वी यादव सिर्फ़ क्रेडिट लेने की होड़ में हैं, इसलिए धरना का नौटंकी कर रहे हैं। भाई साहब, मैं आपको याद दिला दूँ, कास्ट सेंसस का फैसला जून 2022 की कैबिनेट में हुआ था, जिसमें Bihar में एनडीए की सरकार थी। अब तो कहीं थे ही नहीं। एनडीए की सरकार का जो फैसला है, उसका क्रेडिट लेने के लिए इतना तमाशा क्यों? क्यों इस तरह से प्रदर्शन, क्यों तमाशा इस तरह से? सिर्फ़ क्रेडिट लेने की ओर करना उड़ना तो कुछ है नहीं, सिर्फ़ क्रेडिट लेने की होड़ में, और इसी में आपको मुख्यमंत्री जी ने छोड़ा है।
तो सुना आपने BJP प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि RJD के लोग सिर्फ क्रेडिट लेने का काम करते हैं, इस तरीके का धरना प्रदर्शन देके ड्रामा और नौटंकी कर रही है, मत करिए। साथ ही उन्होंने राजद पर निशाना साधते हुए कहा कि भाई साहब, आपको याद दिला दूं, कानसेंस फैसला जून 2022 में हुआ था और इसमें एनडीए की सरकार थी। यह फैसला भी एनडीए की सरकार की है। आप तो कहीं से थे भी नहीं, फिर इस फैसले के बीच में क्यों आ रहे हैं? ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे The HD News के साथ। धन्यवाद।